नमस्कार बच्चों, विषय हिंदी। हिंदी में पान क्रमांक सत्ताईस निकालो। सत्ताईस पर है पुनरावर्तन एक। पुनरावर्तन एक में पहला प्रश्न आपको दिया है, वर्णमाला सुनाओ और विशेष वर्णों के उच्चारण पर ध्यान दो। वर्णमाला आपको मालूम है, वर्णमाला में स्वर और व्यंजन होते हैं। जैसे कि स्वर है अ, आ, इ, ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अम, अहा, ऐ, औ। और व्यंजन में होते हैं क, ख, ग, घ, ग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, नुक्ता वाला ड, नुक्ता वाला ढ, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, श्र, नुक्ता वाला ज, नुक्ता वाला फ, ये आपको वर्णमाला लिखनी है। इसका अलग सा वीडियो मैं आपको भेज रही हूँ, वो वीडियो भी आप देख लो और वर्णमाला आप लिखो। दूसरा प्रश्न देखो, विद्यालय के स्नेह सम्मेलन का वर्णन करो। बच्चों, आपको यह प्रश्न नहीं लिखना है। तीसरा प्रश्न देखो, पसंदीदा विषय पर विज्ञापन बनाकर उसको पढ़ो। अभी विज्ञापन यानी क्या? मराठी में उसे कहते हैं जाहिरात। वेगवेगळी जाहिरात आपण पाहतो की नाही पेपरमध्ये, टीव्हीमध्ये, उसको हम हिंदी में कहते हैं विज्ञापन। तो पसंदीदा विषय पर यानी आपको जो पसंद है उस विषय पर आपको साबुन की साबुन का विज्ञापन करना है या किसी पाउडर का विज्ञापन करना है तो आप उसका विज्ञापन आपको बनाना है। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न चौथा, फल फूलों के दस दस नाम लिखो। बाजू में आपको एक तालिका दी है, फलों के नाम, फूलों के नाम। फलों के दस नाम लिखने हैं आपको, जैसे अंगूर, अनार, अमरूद, आम, केला, नाशपाती, पपीता, लीची, संतरा, कटहल इत्यादि। और फूलों के नाम दस लिखने हैं आपको, कमल, गुलाब, जूही, चंपा, चमेली, बेला, गुड़हल, गेंदा, कनेर, गुलमोहर इत्यादि।
ये तालिका आपको पूरी करनी है। नीचे देखो, पांचवा प्रश्न है, अक्षर समूह में से खिलाड़ियों के नाम बताओ और लिखो। नीचे अक्षर समूह लिखे हैं, जैसे कि पहले में देखो ई, ह, ना, सा, ल, वा, ने। ये अक्षर समूह उल्टे सुलटे हैं, उलट सुलट लिखे हैं, आगे पीछे लिखे, यानी उसका एक नाम तैयार होता है साइना नेहवाल। देखो ये खिलाड़ी है, बैडमिंटन पटु है। दूसरा देखो ध्यानचंद, ध्या द चन न, उसका नाम होता है ध्यानचंद। ये भी हॉकी का एक खिलाड़ी खिलाड़ी है। तीसरा देखो वो शा ध जा बा खा, यानी क्या होता है नाम? खाशाबा जाधव, कुश्तीपटु है। ह लखा सिंह मी, यानी मिल्खा सिंह, ये धावपटु है। आगे देखो म री क में, मेरी कॉम। मेरी कॉम कौन है मालूम है आपको? बॉक्सर है कुश्ती में। आगे देखो नी मी सा जा या, सानिया मिर्जा। सानिया मिर्जा कौन है? बैडमिंटन पटु है ना। हम्म आगे देखो लास्ट में न र स ल डू तेन क ची, यानी क्या? सचिन तेंदुलकर। ये तो क्रिकेट पटु है। ठीक है, ये भी आपको अपने कॉपी में लिखना है। अभी सबसे नीचे देखो कृति उपक्रम। इस कृति और उपक्रम में जो पहला वाला है वो आपको करना है, बाकी के तीन नहीं करने हैं। देखो पहला वाला क्या है? माता पिता से अपने बारे में सुनो। देखो बच्चों, आप अभी घर में हो कोरोना की वजह से, बराबर ना? तो आप दिन भर क्या करते हैं ये अपने माता पिता से पूछो और अपने बारे में उनको पूछो और सुनो और वो हमें भेज दो। देखो माता पिता क्या कहते हैं तुम्हारे बारे में, हम भी तो सुने, भेजेंगे ना? ठीक है, यह जो आप स्वाध्याय दिया है पुनरावर्तन का, अपने कॉपी में लिख कर मुझे भेजना है। ठीक है बच्चों, और मैं वर्णमाला का एक वीडियो भी आपको भेज रही हूँ। देखो बच्चों, हमारी राष्ट्रभाषा हिंदी है। हम हिंदी बोलते हैं, पढ़ते हैं और लिखते हैं। हिंदी की एक वर्णमाला है और वर्णमाला में स्वर और व्यंजन होते हैं।
देखो स्वर कौन से है? अ, आ, ई ई, उ ऊ, री, ए, आई, ओ, औ, अम, अहा, ऐ, औ। और व्यंजन देखो कौन से है? व्यंजन में क, ख, ग, घ, ग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण। उसके आगे जो है नुक्ता वाला ड और नुक्ता वाला ढ। त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, ष, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, श। और बाजू में है जो है नुक्ता वाला ज और नुक्ता वाला फ। ये वर्णमाला आपको अपनी कॉपी में लिखनी है।